हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? वेल, मैं साक्षी। आज हम लोग class 6 NCERT chapter 6 Civics का Rural Administration के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे जो है कि दिया गया है कि इंडिया में जो है 6 लाख से भी अधिक मीन्स विलेज हैं इंडिया में, उसमें बहुत सारे नीड्स हैं विलेज के, जो वाटर हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, रोड कनेक्शन हो गया, बहुत सारे छोटे छोटे जो स्मॉल टास्क हैं उसको कौन मेंटेन करता है, इसके रिकॉर्ड्स कौन रखते हैं, जो भी अगर कॉन्फ्लिक्ट होते हैं उसे कौन सॉल्व करता है, तो इसी के बारे में इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे। तो यहाँ से देखते हैं, मोहन वॉज द, सॉरी यहाँ से नहीं है एक्चुअली, यहाँ से यहाँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ, आ, देख सकते कुछ बहस हो रहा है दो लोगों के बीच में, तो अब इसी के बारे में डिटेल में हम लोग पढ़ते हैं। मोहन इज अ फार्मर, जो मोहन है वो एक फार्मर है, उसके वो उसके पास छोटे से मीन्स एग्रीकल्चर की फील्ड है, जो अपने फैमिली के साथ फार्मिंग का वर्क करता है काफ़ी सालों से। तो उसके साथ पास के खेत में, खेत के पास ही एक छोटी सी बाउंड्री से सेपरेट है, जो रघु का एक फील्ड है, एक मोहन है और एक रघु है। तो दोनों की जो का खेत जो है, जो लैंड एरिया है, वो छोटे से बाउंड्री से, छोटे से एक बाउंड्री से सेपरेट है, मीन्स अलग हुआ है, जिसे बंड भी कहते हैं, इसे बंड कहते हैं। दोनों की फार्मिंग जो लैंड है वो दो एक बंड से सेपरेटेड है। एक दिन मोहन देखता है, एक दिन मोहन देखता है कि रघु ने है, रघु ने अपने बंड्स को थोड़ा सा कुछ फीट जो है बढ़ा दिया है, शिफ्ट कर दिया है उसके लैंड में, उसके खेत में। सो वो देखता है कि कैसे मीन्स कि मोहन के लैंड को कुछ ज़्यादा ही मीन्स रघु ने अपना लैंड बढ़ा लिया है, खुद का लैंड, और मोहन के लैंड को डिक्रीज कर दिया है, अपने लैंड को इंक्रीज कर दिया है। तो यहाँ पे देखता है कि मोहन वॉज एंग्री। अब मोहन को गुस्सा आ जाता है कि मीन्स कि उसका लैंड जो है रघु ने ये कम कर दिया। तो थोड़ा सा रघु से आ, ये करने लगता है, थोड़ा सा वो घबरा भी जाता है कि क्या करे, गुस्सा तो आता है लेकिन वो सोचता है कि क्या करे, क्योंकि रघु की जो फैमिली होती है उनके पास बहुत सारे खेत होते हैं और उसके जो अंकल होते हैं वो एक बार के सरपंच भी थे, मीन्स विलेज के सरपंच भी थे। तो इस वजह से फिर भी वो मीन्स थोड़ा सा घबराता है, लेकिन उसके बाद से फिर वो जाता है रघु के घर उससे बात करने के लिए उसके बारे में क्यों उसकी ज़मीन को वो कम कर दिया और अपना बढ़ा लिया है। A heated argument followed, कुछ मीन्स ज़्यादा ही झगड़े होते हैं। रघु क्या करता है कि रिफ्यूज़ कर देता है, मीन्स कि वो उसके लैंड को मतलब बंड को बढ़ाया नहीं है। वो ये कहता रहता है कि रघु बोल देता है मोहन से कि वो जो अपना बंड है वो मोहन के लैंड की तरफ नहीं शिफ्ट किया है। सो, आ, फिर क्या करता है रघु जो है, रघु अपने हेल्पर्स को बुला लेता है और सब मोहन को काफ़ी उसको ये मार ये करने लगता है, मरवाने लगता है। The neighbours heard a commotion of and the rush the spot of the Mohan was a be, being beaten up and they they him took away. Means तो ये सुन के, शोरगुल सुन के क्या करते हैं कि मीन्स जो नेबर्स होते हैं, पड़ोसी जो होते हैं, वो वहाँ पे खड़े हो जाते हैं आके और मोहन को देखते हैं कि पीटता हुआ, तो वहाँ पे आते हैं, तो जो रघु के जो हेल्पर्स होते हैं वहाँ से भग जाते हैं। तब यहाँ पे देखते हैं He was badly hurt of his head and the hand. अब मोहन जो था काफ़ी ज़्यादा उसको चोट लग गई थी, हेड पे भी हैंड पे भी। तो उसके लिए एक जो इन, इनके जो पड़ोसी थे उनको थोड़ा सा फर्स्ट एड देते हैं, उनका मीन्स ड्रेसिंग वगैरह करते हैं। और उनके एक रघु, एक मोहन का जो फ्रेंड है वो विलेज के पोस्ट ऑफिस में वर्क करते हैं, तो वो सजेस्ट करते हैं कि मीन्स उनको लोकल पुलिस स्टेशन जाना चाहिए, फाइल रिपोर्ट करना, रिपोर्ट फाइल करना चाहिए। सो अदर्स वर डाउटफुली, कुछ जो रहते हैं वो डाउटफुली बोलते हैं कि if this was a good idea because, because they felt they would waste a lot of money and the nothing would come out of it. तो कहते हैं कि अच्छा आइडिया है, लेकिन हम लोग इससे बस अपने पैसे का मीन्स वेस्ट करेंगे, पैसे वेस्ट करेंगे, इससे मीन्स कुछ होगा नहीं, बस पैसा ही ख़त्म होगा। Some people said the Raghu's family would have already connected the police station. कुछ बोलते हैं कि रघु की जो फैमिली थोड़ी तो उनके का सरपंच है, इस वजह से कुछ ज़्यादा लैंड भी उनका है, तो और कुछ बोलते हैं कि पुलिस स्टेशन से ऑलरेडी कनेक्टेड है, तो हो सकता है हम लोग को बस पैसा खर्च हो और कुछ हो भी ना। After much discussion it was decided the Mohan would go to the police station along with some of the neighbors who had seen the incident. फिर भी काफ़ी डिस्कशन होता है तो मोहन फिर ये डिसाइड किया जाता है कि मोहन जाएगा पुलिस स्टेशन और अपने कुछ पड़ोसियों के साथ जाएगा जो उस जगह पे जब वो वारदात कह सकते हैं इंसिडेंट जो हुआ था वहाँ पे वो थे, तो उनको लेके जाएगा। तब जो मोहन है वो जाता है पुलिस स्टेशन। तो क्या होता है police station, area of the police station. On on the way और way to the police station one of neighbours asked, एक मीन्स जहाँ पुलिस स्टेशन पहुँच जाते हैं, रास्ते में जाते वक्त एक उनका जो नेबर वो पूछता है कि हम लोग क्यों मीन्स थोड़ा और मनी क्यों नहीं खर्च कर देते और जाके जो शहर का जो टाउन का जो पुलिस स्टेशन है वहाँ पे फाइल ये करते, रिपोर्ट करवाते। तो मोहन बताता है कि ये क्वेश्चन यहाँ पैसे की बात नहीं है यहाँ पे कि ये होता है ना कि मीन्स कि we can register the case only in the police station because of the village come in its area. Explain means Mohan बताता है कि पैसे की बात यहाँ पे नहीं है, हम लोग के विलेज के एरिया में यही पुलिस स्टेशन आता है, तो सबसे नेसेसरी हम लोग का ये होता है कि सबसे पहले हम लोग यहाँ पे रिपोर्ट दर्ज कराएं, ना कि टाउन के। मीन्स होगा ना कि जैसे कि होता है ना किसी स्कूल में होता है कि जैसे कि अगर आप सबसे पहले कहा जाता है ना कि प्रिंसिपल बोलते हैं कि आप पहले अपने क्लास टीचर से बोलिए, अगर आपकी क्लास टीचर नहीं मानते सुनती हैं आपकी बातें तो आप सब्जेक्ट टीचर से कि सब्जेक्ट टीचर नहीं मानते तो कोऑर्डिनेटर से कहिए, कोऑर्डिनेटर नहीं मानते तो आप जाके प्रिंसिपल से बोलिए। तो ये होता है। इसी तरह होता है कि सबसे पहले अगर विलेज के पास का जो पुलिस स्टेशन वहाँ पे पहले जाए, अगर वो नहीं मान रहे तब तो टाउन के पुलिस स्टेशन पे जाएंगे। तभी यहाँ पे देखते हैं।
So every police station has an area that comes under its control. हर एक पुलिस स्टेशन के पास कुछ एरिया होता है जो उसके कंट्रोल में होता है। All person in that area can report cases और inform the police about the theft, incident, injury, fight etcetera. जो मीन्स इस एरिया के जो लोग होते हैं वो अपना बताते हैं, रिपोर्ट करते हैं, केस करते हैं कुछ भी अगर चोरी हुई हो या कोई मीन्स एक्सीडेंट हो गया हो, इंजरी किसी को हो गया, झगड़े हो गए हैं उसके बारे में। It is a responsibility, uh, responsibility of the police of that station to inquire and in-, investigate and take action of the cases within this its area. तो उनकी जो, अ, वहाँ की जो पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उस स्टेशन की कि वो इंक्वायर करे, इन्वेस्टिगेट करे, जांच पड़ताल करे उस एरिया का और कुछ जो भी सही एक्शन हो वो वहाँ के लिए ले। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं तो उसका कमेंट बॉक्स में आप आंसर करिए। The work at the police station, क्या क्या वर्क था। When they reach the reach the police station, Mohan went to the person in in charge, station house officer S H O. S H O जो होते हैं, जो इंचार्ज होते हैं स्टेशन के, उनके पास मोहन पहुंचता है and told him to what happen, और बताता है कि क्या क्या हुआ था। He also said that he wanted to give complain in a writing. फिर मोहन बोलता है कि वो चाहता है कि राइटिंग में उनका मतलब रिटर्न उनका कंप्लेन किया जाए, मतलब राइट किया जाए। एस एच ओ जो रहता है वो रूडली मीन्स मोहन को ये करता है, समझाता है कि क्या ये फालतू में छोटी सी इंजरी के लिए, छोटी सी माइनर जो कंप्लेन है उसके लिए वेस्ट कर रहे हो, मेरे, मेरा टाइम वेस्ट कर रहे हो, राइटिंग का टाइम वेस्ट कर रहे हो, इससे कुछ होगा नहीं, फालतू में मतलब कर रहे हो, उसको सीरियसली इतना मत लो, ऐसे करके उसको मतलब शांत करना चाहता है S H O. So then insisted, insisted that the case be register. तो सब लोग जब हो, नहीं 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 यहाँ से नहीं है ना, यहाँ से, सॉरी, ओके यहाँ से है। Then then investigation investigating them Mohan show, uh, showed him the means फिर बताता है कि वो कहता है कि क्यों फालतू में कर रहे हो, टाइम वेस्ट कर रहे हो। तो मोहन अपना पूरा अपना दिखाता है कि हेड पे उसके चोट लगे हैं, हैंड पे चोट लगे हैं, पूरा बताता है। फिर भी एस एच ओ जो है वो उस पर बिलीव नहीं करता है। तो मोहन एकदम परेशान हो जाता है कि उसको समझ नहीं आता कि वो अब क्या करे। He was not sure why his complaint was not being recording, वो नहीं, उसको समझ में नहीं आता उसको कंप्लेन क्यों नहीं लिखी जा रही है। तो क्या वो करता है, तो ही वेंट, वो अपने मीन्स जो नेबर जो उनके साथ गए रहते हैं उनको बुलाता है ऑफिस में। तो वो लोग सब लोग बहुत गुस्से में होके स्ट्रांगली बोलते हैं लोग कि मोहन को कैसे उनको मारा गया उनके सामने, और तो उनके लिए रिपोर्ट लिखा जाना चाहिए। वो बताते हैं कि उसकी इंजरी को दिखाते हैं कि सीरियसली उसे देखें और इसको लिखें।
तो फिर दे, दे वो बताते हैं कि इनकी जो भी रिपोर्ट्स है उसको लिखा जाना चाहिए। तो फिर फाइनली एस एच ओ क्या करता है, एग्री हो जाता है लिखने के लिए। He ask Mohan to write down, तो वो बोलता है मोहन को कि वो जो कंप्लेन है उसे राइट करे। और फिर वो एक पीपल को बोलता है कि वो जाएगा कौन एक लोगों से, उनके मतलब जो नेबर्स हैं उनसे बोलता है कि वो कल एक कांस्टेबल को भेजेगा उनके तरफ इन्वेस्टिगेट करने के लिए, जो भी वहाँ पे जो घटनाएँ घटी थी उसके बारे में करने के लिए। तो यहाँ तक तो हम लोगों ने देखा कि कैसे पुलिस पुलिस स्टेशन का वर्क क्या होता है, कैसे वर्क होते हैं, कैसे कैसे प्रोसेस होते हैं, कितना लंबा प्रोसेस होता है ना एक चीज़ के लिए, एक छोटे से कंप्लेन के लिए। अब यहाँ पे देखते हैं maintain maintenance of land records. You saw that the Mohan and Raghu were arguing heatedly whether a common boundary their field had been shifted. देखते हैं हम लोग ना कि रघु और मोहन में कैसे झगड़े होते हैं कि उनके जो फील्ड है शिफ्ट कर ले। कौन शिफ्ट किया था? तो रघु ने शिफ्ट किया था। तो किसका लैंड? तो मोहन का land. Isn't there a way by which they could have settled his dispute in the peace? तो क्या ये हो सकता है, मीन्स ये लोग तो चले गए पुलिस स्टेशन, लेकिन और भी कुछ भी है क्या कि मीन्स की एक पीसफुल मैनर, शांति से इस झगड़े को ख़त्म किया जाए। Are there a record show who own that land in the village? कुछ ऐसे रिकॉर्ड्स हैं क्या कि पता चल जाए कि किसके पास कितने लैंड है? तो इसके लिए हम लोग देखते हैं, यहाँ पे पढ़ते हैं measuring land and keeping record, land record is the main work of the patwari. ये हो गया बहुत इंपॉर्टेंट। पटवारी का क्या वर्क होता है? पटवारी का वर्क होता है कि वो लैंड को मेजर करे, नाप करे और इसके रिकॉर्ड्स रखे। The patwari is known, means patwari को अलग अलग जगहों पे, अलग अलग स्टेट पे अलग अलग नेम रखे। कुछ जगहों पे, कुछ विलेज में ऑफिस आ, कुछ नेम रखे गए, जैसे लेखपाल हो गया, कुछ जगह पे कानूनगो रखा गया है, सॉरी कुछ जगहों पे कर्मचारी बोला जाता है और कहीं कहीं पे विलेज ऑफिसर भी बोला जाता है। We will refer to this officer as patwari, और हम लोग क्या बोलते हैं उसे पटवारी बोलते हैं। Each patwari is responsible for a group of village. तो ये पटवारी जो होते हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं छोटे छोटे विलेजों के। The patwari maintain and update record of village. और पटवारी का क्या वर्क होता है कि वो मेज़र करे उस लैंड को, उसका रिकॉर्ड रखे, हर विलेज जिस जिस विलेज को मिला है उसका पूरा लैंड रिकॉर्ड रखे अपने पास और अपडेट करता रहे। The map and the the map and the corresponding details from the register on the next page are small part of the record by the patwari. Means कि ये करना है कि सारे डिटेल्स जो भी हैं उसको रजिस्टर करे और उसका रिकॉर्ड रखे, सारा पटवारी का वही वर्क होता है। Patwari usually has way of measuring agriculture field and in some places a long chain is used. Means पटवारी का बहुत सारे मीन्स वे होते हैं कि कैसे कैसे वो लैंड को मेज़र करे। तो कहीं कहीं पे क्या होता है, वो चेन को, लॉन्ग चेन, बड़ी बड़ी चेन जो होती है उसको यूज़ करता है मेज़र करने के लिए। In the above instance, the Patwari would have measured both Mohan's and Raghu's field and compared them with the measurement of the map. तो क्या करता है इन लोगों का जो रघु और मोहन के जो प्रॉब्लम झगड़ा होता है तो उसमें पटवारी जाता है उन लोगों की लैंड को में ये करता है, मेज़र करता है, और उसके पास तो लैंड, लैंड रिकॉर्ड ऑलरेडी रख रहता है उसके खेत का, मीन्स किसके खेत में कितने ज़्यादा मीन्स लैंड है, कितनी ज़मीन है, ये तो पता ही रहता है पटवारी को। तो उससे उस मैप से अपने पास जो मैप रखा है तो उससे और ये तुरंत का जो मेजर किया रहता है उससे कंपेयर करता है। If they did not match then it would be clear that the boundary of the field has been changed. तो देखते हैं अगर दोनों सेम है तो यानी कि बाउंड्री जो है, जो बंड जो है वो चेंज नहीं हुआ है। अगर थोड़ा सा भी चेंज लग रहा है तो यानी कि ये किसी ना किसी, अगर जिस, जिसके में अधिक रहेगा तो यानी कि वो उसका अधिक किया है, चेंज किया है। यही इसका मेन जो होता है सॉल्व हो जाता है ऐसे problems. The Patwari is also responsible for the organizing the collection of the land revenue from the farmers and providing information to the government about the crops grown in this area. तो पटवारी का ये भी वर्क होता है कि मीन्स कि जो भी लैंड रेवेन्यू जो है, मीन्स टैक्स जिसे कहते हैं, टैक्स, तो लैंड टैक्स होता है, खेती होती जो करते हैं ना तो उन पे लैंड टैक्स लिया जाता है। तो उनका ये वर्क पटवारी का ही वर्क होता है कि टैक्स भी लें उन लोगों से और गवर्नमेंट को बताएँ कि मीन्स कि जैसे कि रघु की हो गई कि रघु ने कितने ज़्यादा इस सीज़न में कितने ज़्यादा पैदावार उसका हुआ है, मोहन के घर में कितना मीन्स मोहन के खेत में कितने पैदावार हुए हैं, ये सारा रिकॉर्ड जो होता है, सारा इन्फॉर्मेशन जो गवर्नमेंट को बताने का पटवारी का होता है। सो पटवार, यस सॉरी, पटवारी का रिकॉर्ड ये होता है कि मीन्स के सारे रिकॉर्ड, सॉरी सॉरी अच्छा, about the crops and in this is done by, from the record that they kept, and this, this is why it's important for the Patwari to regular update. Farmers may change the crops their field and someone may dig a well somewhere. Means इसलिए ये, ये होता है कि पटवारी को डेली रिकॉर्ड्स रखने चाहिए ताकि ये ना हो कि मीन्स कुछ फार्मर में ये ना कर दें कि आ, कुछ जगहों पे कि मीन्स मान लो कि यहाँ पे कुछ फार्मर्स ने कि, किसी ने ये धान की रोपाई कर ली, राइस की रुपाई कर ली, अब वहाँ पे जब पटवारी आया चेक करने तो वहाँ पे उसको काट के कुछ और लगा दिया और दिखा दिया कि ये तो हुआ ही नहीं है, इस बार का पैदावार ही नहीं हुआ है, तो कहाँ से हम लोग टैक्स देंगे। इस वजह से डेली का रिपोर्ट अपडेट करने के लिए पटवारी का वर्क होता है कि वो डेली रिकॉर्ड रखे, क्योंकि कुछ लोग हैं कुछ एरिया में जाके डिग वर्क करके बेल बनवा लेंगे तो कुछ जगह पे कुछ, इस वजह से पटवारी को हमेशा उसका डिटेल रखना चाहिए, रिकॉर्ड्स रखने चाहिए।
यहाँ पे कुछ वर्क दिए हैं कि खसरा होता क्या है। तो खसरा ये होता है जो पटवारी जो रिकॉर्ड्स रखता है उसे खसरा कहते हैं। तो खसरा के बारे में यहाँ पे दिया है कि, कि कैसे कैसे रिकॉर्ड्स रखे गए हैं। ये मैप है, पटवारी कैसे मेज़र करता है, किस तरह से रखता है, यहाँ पे है, आप लोग देख सकते हैं। बहुत मतलब बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको देख के आप ये कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चंस भी पूछा, who own the land south of the Mohan. तो यहाँ पे देखिए मोहन को किस फर्स्ट में रखा गया था, यानी कि फर्स्ट में यहाँ पे। अब मोहन को के साउथ में कौन है, तो मोहन के साउथ में। अब ये डायरेक्शन तो आप लोग को पता ही है कि नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। तो नॉर्थ में अगर मोहन है तो मोहन के साउथ में कौन है, सेकंड वाला। सेकंड कौन है, तो रघु है। तो ऐसे करके आप लोग इसको बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको करके comment बॉक्स में बताइएगा कि आप लोगों ने कितना किया। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि हाँ, तो कुछ लोग कहीं कहीं पे अलग अलग जगहों पे कुछ ना कुछ रख सकते हैं, इसलिए कीपिंग द ट्रैक, यहाँ देखते हैं, keeping the track all of all this is the work of revenue department in the government. और जो भी हैं, जो भी वर्क होते हैं रिवेन्यू वगैरह का, तो उनके गवर्नमेंट एक डिपार्टमेंट बनाते हैं। Senior people in the department supervise the patwari work. Means कुछ डिपार्टमेंट गवर्नमेंट बनाए हैं जो सीनियर पीपल जो होते हैं इस डिपार्टमेंट के सुपरवाइज करते हैं पटवारी के वर्क को। मीन्स पटवारी अपना वर्क सही से कर रहा है कि नहीं कर रहा, ये सारा वर्क होता है जो गवर्नमेंट अपॉइंट किए रहते हैं कुछ ऑफिसर्स को। All state in India are divided into district. India का जो भी इंडिया पूरा एक तो कंट्री है, उस छोटे छोटे स्टेट में डिवाइडेड है। अब स्टेट जो है वो अभी स्टेट में डिवाइडेड है। अब स्टेट क्या है, तो ये एक स्टेट हो गया। अब स्टेट जो है छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड है। अब ये डिस्ट्रिक्ट, अब ये छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट जो हो गए, डिस्ट्रिक्ट हो, डिस्ट्रिक्ट हो गए। अब ये जो डिस्ट्रिक्ट है वो क्या करे, छोटे छोटे सब डिस्ट्रिक्ट में डिवाइडेड है। तो यहाँ पे देखिए सब, सब डिवाइडेड होते हैं, जिस सब डिविजन्स में डिवाइडेड हैं, जिसको अलग अलग जगहों पे क्या क्या बोलते हैं। तो ये जो सब डिवीजन में डिवाइडेड होता है डिस्ट्रिक्ट, उसको तहसील कहते हैं, कुछ जगह किस जगह पे तालुका कहते हैं। At the at the head of is this the district collector and under her are the revenue officer is known tehsildar. अब डिस्ट्रिक्ट का जो हेड होता है वो कौन होता है, तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है। और कलेक्टर फिर उसके नीचे जो होता है उसके अंडर में वर्क जो कहता है और रेवेन्यू ऑफिसर जो होते हैं जिसे तहसीलदार कहते हैं। They have to hear the dispute, और उनको क्या सुनना होता है, तहसीलदार का यही वर्क होता है, लैंड से रिलेटेड किसी की प्रॉब्लम है, किसी के झगड़े हो गए लैंड से रिलेटेड, वो सारा वर्क जो भी सुनना होता है वो तहसीलदार का होता है, वो देखे उनको समझे।
They also supervise the work of patwaris and ensure the record of properly kept and the revenue collected. Means फिर तहसीलदार के ये भी वर्क होता है कि पटवारी को सुपरवाइज करे, उसके रिकॉर्ड्स को देखे कि वो मेंटेन कर रहा है कि नहीं, रेवेन्यू कलेक्ट कर रहा है कि नहीं, सारा वर्क होता है तहसीलदार का। They make sure that the farmer can easily obtain copy of their records. Student, तो ये इनका ये भी वर्क होता है कि फार्मर्स जो हैं उनको अपने लैंड की एक कॉपी मिले, रिकॉर्ड्स मिले, ता रिकॉर्ड्स मिले, ये सारा वर्क होता है कि तहसीलदार का कि पटवारी उनको दे रहा है कि नहीं दे रहा। यहाँ पे कुछ वर्क है, students can obtain their caste certificate etcetera. और स्टूडेंट का भी ये होता है कि स्टूडेंट को मीन्स जैसे कि फार्मर्स का लैंड रिकॉर्ड हो गया, उसकी कॉपी देना तहसीलदार का वर्क होता है। स्टूडेंट का होता है ना जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट, ये सारा कहाँ से मिलता है, तो तहसीलदार से मिलता है। The tehsildar's officer is where land dispute are also here. Tehsildar officers वो होता है जहाँ पे लैंड के डिस्प्यूट वो सुनी जाती है, मीन्स झगड़े जो लैंड से रिलेटेड होते हैं वो सुने जाते हैं, ये तहसीलदार का वर्क होता है। अब यहाँ पे है, यहाँ पे भी कुछ बॉक्सेस में दिए हुए हैं। Farmer often required a copy of their lands record together with the map and as shown in the previous illustration. Means हम लोगों ने अभी ये देखा ही है कि मीन्स कि कैसे फार्मर्स को मैप के साथ उनके जो रिकॉर्ड्स होते हैं दिए जाते हैं। They have a right of this information. ये सारे फार्मर्स को राइट मिलता है कि वो उनको उनके रिकॉर्ड्स जो है मैप के साथ उनको दिए जाएं। They may have to pay, हो सकता है कभी कभी इसके लिए उनको कुछ पैसे भी देने पड़े। However this information is not easily made available and farmers sometimes have to face में कभी कभी क्या होता है इन्फॉर्मेशन इतने ईजिली नहीं मिल पाते फार्मर्स को, कभी कभी कुछ प्रॉब्लम्स भी फेस करने पड़ते हैं। इन सम स्टेट, अब कुछ जगहों पे क्या हो गया है कि अब तो हर जगह पे भी कंप्यूटराइज हो गया है, तो सारे जो रिकॉर्ड्स हैं ये सारे रिकॉर्ड्स कंप्यूटर के थ्रू हम लोग ले सकते हैं। और कुछ जो रिकॉर्ड, सारे रिकॉर्ड्स जो है पंचायत ऑफिस में भी रखे जाते हैं ताकि वहाँ के जो फार्मर्स हैं वो इजीली वहाँ से ले सकें। When do you think farmers may require copy, means कब ये हम लोग क्या सोचते हैं कि किस टाइम में फार्मर्स को ये दिया जाना चाहिए रिकॉर्ड्स, तो यहाँ पे देखते हैं कि कब कब दिया जाना, कब ज़रूरी है उनके लिए। कुछ केसेस हैं इस पे दिया जाना चाहिए। जैसे कि farmers want to buy a plot of land from another, अगर कोई फार्मर चाहता है किसी और से लैंड खरीदना तो उसके लिए उस आदमी का रिकॉर्ड उसको मिल सकता है। अगर फार्मर जो चाहता है कि अपने रिकॉर्ड, अपने लैंड को बेचना किसी को, तो भी उसको रिकॉर्ड दिया जाना चाहिए। A farmer want to loan from the bank dig well in her land, तो मीन्स अगर फार्मर चाहता है कि अपने अपने ज़मीन में कुएँ खुदवाना, तो बैंक से लोन वगैरह लेने के लिए भी उसको अपने रिकॉर्ड्स मिल जाने चाहिए। Farmers want to purchase fertilizer for his field, अगर फार्मर चाहता है फर्टिलाइज़र अपने फील्ड के लिए, खाद वगैरह खरीदने के लिए, तभी, तभी भी उसके रिकॉर्ड्स दे दिए जाने चाहिए। Farmers want to divide his property among his children, अगर वो फार्मर चाहता है कि अपनी प्रॉपर्टी को डिवाइड करने अपने, अपने बच्चों में, तो भी सारे रिकॉर्ड्स उसको मिल जाने चाहिए। ये सारे भी होता है ताकि लोगों को उनके रिकॉर्ड्स मिल सकें। यहाँ पे एक विश है, एक डॉटर की विश है। क्या विश है? So father inherited our house from his fathers and everyone say he will leave it to brother, but what about me and my mother. बताया गया कि मीन्स फादर होता है कि फादर जो होते हैं उनकी जो हाउस होता है फादर का ही हाउस होता है, पा, पापा का ही घर होता है। सब लोग कहते हैं कि वो तो अपने घर को छोड़ देगी, मीन्स ये उसके भाई का ही होता है, मीन्स उनके फादर जो होते हैं वो छोड़ देते हैं भाइयों के लिए घर अपना। तो क्या उन मेरे लिए और मेरी माँ के लिए क्या बचा? मीन्स मेरे फादर का घर है, उनके, उनके आ, पुश्तों का घर है, कह सकते हैं पूर्वज, सॉरी पूर्वजों का घर है, फिर मेरे भाइयों के लिए बचेगा, तो मीन्स मेरे लिए और मेरी माँ के लिए क्या बचेगा? To expect a share in my father's house is not very womanly I am told. क्या मैं ए, मेरा एक्सपेक्ट करना, मेरा इच्छा मीन्स कि मेरी आ, मुझे भी कुछ शेयर होना चाहिए अपने फादर के घर में, तो क्या ये मीन्स हम लोग के लिए नहीं होना चाहिए? But I am really want to place of my, means वो कहती है कि मुझे, मैं चाहती हूँ कि अपने एक जगह, अपने फादर के अपने घर में एक जगह मुझे मिले, ना कि मुझे डाउरी दिया जाए, सिल्क दिया जाए, गोल्ड दिया जाए। एक मीन्स गर्ल्स का ये विश है। तो यहाँ पे एक लॉ बना हुआ है, इसी पे विश के अकॉर्डिंग एक लॉ भी बन गया। A new law, a Hindu Succession Amendment Act 2005, amendment act जो है 2005 का, उसके थ्रू क्या हुआ था? Often when we think a farmer who own land we think of man. हाँ, अगर हम सोचते हैं ना कि एक फार्मर जो है उसकी खुद की लैंड है, तो ये सोचते हैं कि वो कोई मैन ही होगा, कोई आदमी होगा। Women are seen as people who work on the fields but not as a people who own agriculture land. Means हम लोग ये देखते हैं कि वुमेन जो होती हैं खेतों में काम करती है, लेकिन ये नहीं देखते उनका खुद का एग्रीकल्चर लैंड हो, खुद की लैंड हो, ये नहीं हम लोग सुनते कभी भी। Till recently in some state Hindu women did not get a share in a family agriculture land. कब मतलब आज तक हम लोग देख मतलब 2005 तक देख सकते थे कि किसी में किसी के पास भी फैमिली एग्रीकल्चर जो लैंड था वुमेन के लिए नहीं दिया जाता था। After the death of the father his property was divided equally among the son. Means father की डेथ के बाद से जो उनके लड़के होते थे उनमें वो सारी प्रॉपर्टी डिवाइड हो जाती थी।
Recently the law was change. अब लॉ चेंज हो गया। In the new law sons, daughter and their mother in Hindu families can get an equal share in the land. अब ये कहा गया है कि अगर मैं फादर की डेथ हो जाती है तो उसकी मदर को, उसके सिस्टर को एंड उसके ब्रदर को सेम इक्वल इक्वल लैंड दिया जाएगा। तो the same law will apply to all state and union territory. ये लॉ सारे स्टेट में पूरे इंडियन यूनियन टेरिटरी में अप्लाई किया गया है। This law will benefit the large number of women, जिसके लिए काफ़ी वुमेन्स को इस पे हेल्प मिली है, बेनिफिट हुआ है। जैसे एग्जांपल एक दिया गया है कि सुधा जो थी वो अपने घर की बड़ी बेटी थी एग्रीकल्चर फैमिली की, और उसकी शादी हो गई थी तो दूसरे विलेज में रहने शुरू, रहना शुरू कर दी थी। उसके फादर की जब डेथ हो गई तो सुधा हमेशा अपने मदर के यहाँ आती थी, उनके लैंड में काम करती थी। तो उसकी मदर ने पटवारी से कहा कि वो ट्रांसफ़र करें और सबके लिए बराबर बराबर हिस्सों में उस लैंड को रिक-, आ, बांट दें, मीन्स कर दें, उसको रिकॉर्ड उसको दे दें। सुधा मदर बहुत अच्छे से कॉन्फिडेंटली ये कहती थी क्योंकि वो चाहती थी कि उनके, क्योंकि वो सबके लिए लैंड चाहती थी, उनके यंगर सिस्टर्स ब्रदर के लिए। कि सुधा को भी दे दी थी एक तौर पर इंश्योर की थी कि वो उसको भी देंगी, क्योंकि मे भी कभी सुधा को ऐसी प्रॉब्लम्स आ जाए तो सुधा उसके लिए अपने लैंड पे डिपेंड हो सकती है, उसके थ्रू अपना वर्क प्रॉब्लम सॉल्व कर सकती है। तो ये बहुत अच्छा एक लॉ हो गया कि सबको शेयर मिलना चाहिए। यहाँ पे एक सर्वे हुआ है पब्लिक अदर पब्लिक सर्विस, सर्विसेज। और सर्वे में क्या है, दिस चैप्टर मीन्स इस चैप्टर में हम लोग देखते हैं कि सब एडमिनिस्ट्रेटिव जो वर्क है गवर्नमेंट के, स्पेशली रूरल एरियाज में। The first example related to the maintaining law and the order and the second first इसमें क्या था कि मेंटेन पटवारी का वर्क था कि कैसे लॉ लैंड को मेंटेन किया जाता है और लैंड को मेंटेन किया जाता है। सेकेंड, सेकंड में लैंड को मेंटेन किया जाता है। फर्स्ट में क्या था, पुलिस में कैसे एफ आई आर वगैरह कराया जाता है। The first case with we examined, examine the role of the police and the second is the patwari. This work is supervise by other people in the department such as the tehsildar and the superintendent of police. एक में क्या था, पुलिस वाले में कौन सुपरवाइज करता है तो एसपी जो रहता है वो करता है, और विलेज वाले में पटवारी के पास से कौन करता है, तहसीलदार करता है supervise. We have, uh, we also seen how people use these services and some of the problems that they face, कैसे कुछ कुछ प्रॉब्लम फेस करते हैं, कौन इसकी हेल्प करता है। These services have to be used and made the function according to the law, uh, according to the laws that have been formed for them.
You have probably seen many other public services facilities provide by the various department of. हम लोग देखते हैं ना कि ये तो हम लोग बस अभी देखें कि विलेज के पास के जो पुलिस स्टेशन का क्या वर्क होता है, फिर पटवारी लैंड रिकॉर्ड कौन रखता है, ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं गवर्नमेंट के जो बहुत सारे वर्क करते हैं, हम लोग को बहुत सारी फैसिलिटीज़ दी जाती है, उनके बहुत सारे वर्क होते हैं, तो उसी के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल के लिए दिया गया है कि सर्वे करके आपको उसके बारे में राइट करना है। तो ये हो गया चैप्टर कंप्लीट। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। चैप्टर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए और चैनल को subscribe. Thank you so much for watching my video everyone, thanks a lot.